स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से अपने YouTube channel medicine review में, जहां आप पाते हैं सभी दवाइयों का रिव्यू। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Asthalin tablet के बारे में, जो कि अस्थमा तथा ब्रीथिंग से जुड़ी कई समस्याओं को ठीक करने के लिए काफ़ी अच्छी और जानी मानी टैबलेट है। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि इसका प्रयोग जो है किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है और जानेंगे इसकी डोज और साइड इफेक्ट के बारे में। तो इन्हीं सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस Asthalin tablet के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, बात अगर जो है Asthalin tablet की करें तो इसे जो है सिप्ला नाम की कंपनी बनाती है और इसमें सिंगल कंटेंट Salbutamol दिया होता है और ये टेबलेट आपको जो है दो एम जी, चार एम जी और आठ एम जी की अलग अलग स्ट्रेंथ में मिल जाती है। तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं इसके यूज की तरफ। तो फ्रेंड्स, इसका मुख्यतः उपयोग जो है अस्थमा यानी दमा के इलाज में किया जाता है। अस्थमा के बारे में थोड़ी जानकारी लें तो यह एक प्रकार की बीमारी है। इसमें जो हमारी एयरवेज होती हैं, जिसके द्वारा जो फेफड़ों में हवा जाती है, उनमें सूजन आ जाती है, जिस व्यक्ति जिस कारण से व्यक्ति को जो सांस लेने में परेशानी होती है, उसको खांसी रहती है, उसकी छाती में दर्द रहता है। तो इस स्थिति को हम अस्थमा कहते हैं। तो इसको ठीक करने के लिए यह Asthalin tablet बहुत ही अच्छा काम करती है। साथ ही फ्रेंड, सीओपीडी नाम से एक बीमारी है, यह भी बीमारी हमारी जो है फेफड़ों से संबंधित है और ये उस समय जब लंबे समय तक व्यक्ति के श्वास नली में सूजन रहती है, उसका इलाज नहीं लिया जाता है। इसके लक्षण भी वही है जो अस्थमा के होते हैं। उसको सांस लेने में परेशानी होती है, उसको खांसी रहती है, उसकी छाती में दर्द रहता है। तो इस समय में भी यह टेबलेट जो है बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, इसका प्रयोग जो सूखी खांसी को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ इसके यूजेज। यूज जानने के बाद अब बढ़ते हैं इसके साइड इफेक्ट की तरफ। तो फ्रेंड्स, इसके साइड इफेक्ट जो है व्यक्ति को थकान रहना, बेचैनी रहना, मुंह का सूखना, ब्लड प्रेशर का कम होना, सिर दर्द होना, कमजोरी होना, हार्ट रेट का बढ़ जाना, ये या इसके अलावा भी अगर कोई अनवांटेड इफेक्ट दिखता है तो तुरंत इस दवा का सेवन बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह लें, जहां से उसको फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो फ्रेंड्स, आप जानते हैं इसकी डोज के बारे में कि इसकी डोज क्या रहनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि किसी भी दवा की डोज मरीज़ की डिसीज और उसकी उम्र और उसके वजन के हिसाब से दी जाती है। फिर भी फ्रेंड्स, अगर इसकी सामान्य डोज की बात करें एडल्ट में तो फोर एम जी की टेबलेट जो है दिन में दो बार दी जाती है खाना खाने के बाद में। अगर किसी पेशेंट को जो है ज़्यादा उसकी सांस फूलती है, उसको ज़्यादा अस्थमा है, तो उसको जो है इसकी डोज बढ़ाकर आप दिन में तीन बार भी कर सकते हैं। और ये टेबलेट जो है बड़े बुजुर्ग, बड़े बड़े हो या बुजुर्ग हो या बच्चों, सभी को दी जाती है अगर उनको जो है इसकी आवश्यकता हो। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा Asthalin tablet का रिव्यू। अगर आप इससे जुड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में ही बेल के आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसका लाभ उठा सकें। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो thanks friends and Vande Mataram.